और सावित्री गणेश की दूसरी बीवी है, पहली बीवी कहाँ है, कहाँ कहाँ रहती है, क्या करती है और उसके कितने बच्चे हैं गणेश के, ये सारी ही चीज़ें आप लोगों के सामने जो ये सारी बातें जो आप लोगों के सामने आ रही हैं, क्या इनमें सच्चाई है और क्या इनमें झूठ है, ये सब आप लोगों के साथ आ, शेयर करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जिस तरीके से ये बातें उठ रही हैं तो इन बातों पे बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी।
ज़रूरी।
सावित्री ने ये सब चीज़ें सोच समझ के की हैं, खुद उसे सब कुछ पता था, जानते बूझते उसने ये सब चीज़ें की है, तो इसमें कुछ गलत नहीं। Friends, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है pammi with Taruna. मैं Taruna स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज हम बात करने वाले हैं सावित्री के बारे में। तो सावित्री के बारे में बात करने से पहले आप ये वाली क्लिप देख लीजिए, फिर हम आपको विस्तार से सारी बातें आप लोगों के साथ शेयर करेंगे।
हाँ?
ऊँट ऊँट इस पे
अरे उधर तो बहुत सारा ऊँट है। चलिए आइए आइए आपको चढ़ाएँगे। आइए ना आइए ना। चलिए नहीं सोना धर ना रे। पकड़ो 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 ना उसको उसको। पकड़ो उसको ले आ ले। ऊँट में चढ़ा। चल चल।
चढ़ाना है इसको।
आज छोड़ना नहीं है।
कहीं भाग रस्सी बाँध के लटका देना है।
हाँ?
नहीं नहीं चार। अरे बैठो ना। अरे चलो।
इसे दोनों इसको।
फाइनली रेडी हो चुके ऊँट पे बैठाने के लिए जीजा जी।
अरे तुम आप आगे बैठ जाइए मैं पीछे बैठ जाता हूँ।
ठीक है ठीक है तुम आगे बैठो। वो ये ले लो पर्स ले लो।
पहन के रहिएगा। मौत का कुआँ जा रहे हैं आप।
पहन के रहूँगा चाहे जो हो। स्टाइल कमना नहीं होना चाहिए। हाथ तो निकाल लीजिए हाथ। अरे पॉकेट से हाथ निकाल बोले। कौन सा खजाना है? आराम से बैठिए। चलिए। पैर उठाइए ना।
यार स्कूटी में कैसे चलाते हैं?
नहीं।
आप ही देगा
बाबा अरे। हाँ ये रहा। चलो अरे आराम से। अरे कुछ नहीं रे।
रुको ना रुको ना क्यों?
चलो चुपचाप चलिए ना। एकदम आराम से कुछ नहीं होगा दिक्कत डॉक्टर।
भाभी जी हम लोग को ले चलिए पैसा दे देंगे। और डबल पैसा दे देंगे हम लोग को ले चलिए और नहीं चढ़ना।
औरत के पीछे छुपा हुआ खुद।
आन जाए शान जाए चश्मा ना खुले। ना आन जाए शान जाए प्राण भी जाए लेकिन चश्मा ना खुले।
अब कटमटा के पीछे जो बैठा बेचारा बोल भी नहीं पा रहा है। चश्मा के अंदर छुप गया इसका डर। और ले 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 खुल गया लास्ट उतर गया।
जान में जान आ गई।
कैसा रहा एक्सपीरियंस
जब सावित्री ने अपने हस्बैंड को ये बोला कि चलो हम ऊँट पे बैठते हैं तो उनके दिल में इतना ज़्यादा डर हो गया कि पता नहीं ऊँट पे मैं बैठ भी पाऊँगा या नहीं, कंफर्टेबल रह पाऊँगा या नहीं। पर वही चीज़ है कि भाई देखो, हम नई चीज़ कुछ भी ट्राई करते हैं तो डर तो हमें लगता ही है, इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है कि डर नहीं लगेगा, डर तो लगता है। तो उसी डर के मुताबिक पता है क्या चीज़ें हुई, तो उन्होंने जो ऊँट मतलब जिसका जिनका ऊँट होता है, जो मतलब बिठा रहे थे ऊँट पे, तो उनके ऊँट के मालिक से ये पूछा कि भैया मैं गिर तो नहीं जाऊंगा ना, मुझे ये बता दो। तो बोले नहीं गिरो कि नहीं, मैं यहाँ स्क्रीन चलाती जा रही हूँ, आप देखते जाइए साथ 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 के साथ, तो बिल्कुल नहीं गिरोगे और हम हैं। और उनकी सबसे अच्छी बात मुझे क्या लगी इन सवारियों वालों की, कि ये जो ऊँट सवारी जो कराते हैं, इनके पास एक लेडीज़ भी रहती है जो कि लेडीज़ को कंफर्टेबल कराती है, क्योंकि जेंट्स लेडीज़ को हाथ नहीं लगा सकता है। इस चीज़ का इन लोगों ने बहुत ध्यान रखा हुआ है। तो ये चीज़ें देखकर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और सबसे अच्छी बात क्या लगी, देखो डरते डराते जैसे तैसे करके जो सवारी थी इन्होंने कंप्लीट की। और कहते हैं ना एक टास्क मिलता है तो उस टास्क को हमें पूरा करना चाहिए। तो आपको क्या लगता है इस विषय में कि जो सावित्री ने उनको ऊँट पे बिठाया वो कैसा रहा, मतलब गणेश जी को जो ऊँट पे बिठाया वो बिठाना सही था या नहीं था, तो ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बट मेरे हिसाब से तो मुझे लगता है लाइफ में हर एक चीज़ का एक्सपीरियंस करते रहना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी छोटी सी है, पता नहीं कब कहाँ क्या हो जाता है, तो इसको जैसा मिलता है उसको उस तरीके से जी लेना चाहिए। तो इस वीडियोस को देख के मुझे भी ऐसा मन हुआ कि मैं भी अपने बच्चों को लेकर ऐसी जगह पे जाऊँ, ऐसा ट्रिप प्लान करूँ जिससे कि मेरे बच्चे भी इस चीज़ को मतलब जाएँ और देखें, तो उन्हें भी अच्छा अनुभव हो, नई नई चीज़ें उन्हें देखने के लिए मिले। तो यही चीज़ें मैं भी सोचकर मैंने सोचा चलो ऐसा सोचते हैं, तो देखो कब और कितनी जल्दी हम इस चीज़ को, इस ऐसी ट्रिप को हम प्लान कर पाते हैं। तो फ़िलहाल तो हम एंजॉय करते हैं इनकी इस वीडियोस को। तो यहाँ पर आ, सनातन को ये चीज़ें बोली गई कि सनातन के मुंह से भी देखो टॉन्ट तो कसा गया, ये चीज़ तो आप देख सकते हैं ना, दोनों बहन भाइयों ने उस बेचारे गणेश जी को, बेचारा तो उसको नहीं कहेंगे क्योंकि उसकी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो लोग बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं। मैं काफ़ी ज़्यादा देख रही हूँ यूट्यूब पे, बहुत सारे लोगों ने वीडियोस भी बनाई हैं कि सावित्री की वाइफ है, जिसके बिहाफ पे मैंने भी एक वीडियो बनाया था जिसमें मेरा थंबनेल था, बट उसके उसके अंदर मेरा ऐसा कुछ इंटेंशन नहीं था कि सच में सावित्री के हस्बैंड की दूसरी शादी हुई है सावित्री के साथ या फिर उनकी पहली बेटी है। ये चीज़ें कंफर्म नहीं हो पा रही थी, पर जो भी है जैसा भी है सब आप लोगों के साथ शेयर तो करना ही है, चाहे कितना भी हो और कुछ भी हो। तो वही चीज़ें हुई और इन सब चीज़ों को देखते हुए, सोचते समझते हुए ये सब चीज़ें जो की गई हैं, तो इस बिहाफ पे ये चीज़ें पता चलता है। जिस तरीके से सावित्री उनको टॉन्ट कसती है, एक हंसी मजाक के थ्रू लगा लो या फिर एक पार्टनर के थ्रू लगा लो, बट इतना ज़्यादा अंजलि और सनातन में भी नहीं देखने को मिलता है, जितना कि इन दोनों के अंदर देखने को मिलता है कि ये कुछ भी बोलती हैं तो वो हंसी के उसके माध्यम से टाल देते हैं सारी बातें, चाहे कुछ बातें अपनी ईगो को भी हट करे तो भी वो टाल ही देते हैं। और बीच बीच में बोलना उनका ये चीज़ें हैं कि सावित्री को ये चीज़ बताते हैं कि तुम ये चीज़ ठीक से नहीं बोल पाती हो, इसीलिए मुझे ये रोक टोक करके तुम्हें बताना पड़ता है। ये कि उनकी खुद की इस तरीके से उन्होंने ये चीज़ें बताई हैं और काफ़ी ज़्यादा लोग इस चीज़ के बारे में बोल रहे हैं और पूछ भी रहे हैं कि ये चीज़ें क्या है और बहुत जल्दी आप लोगों को गुड न्यूज़ भी मिलने वाली है क्योंकि सनातन, जैसे सनातन और सावित्री ने अपना चैनल बनाया है तो शायद शायद कंफर्म नहीं है हम इस चीज़ को लेके कि उनका भी नेक्स्ट चैनल बन जाए। जिस तरीके से वो व्लॉगिंग कर रहे हैं हम उस बिहाफ पर बोल रहे हैं क्योंकि जब वीडियोज़ स्टार्ट होती है तब वो कैमरा पकड़ना और वीडियोज़ कैसे शूट करना है, क्या चीज़ें करनी है, वो सारी चीज़ें वो शूट करते हैं, देखते हैं इस चीज़ को कि कैसे कैसे बारीकी से सब चीज़ें देखनी है, सोचनी है, समझनी है, तो उस चीज़ को लेके। और यहाँ पर बहुत सारी बातें हैं जो कि आप लोगों के साथ मैं, आप लोगों के ही सवाल हैं जो आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहती हूँ, जो कि आपने मुझसे पूछे हैं, जिसमें कि आप मुझसे बार बार एक ही कमेंट करते हैं ज़्यादातर कि आप सावित्री के बिहाफ पर ही क्यों वीडियोस बनाते हैं। तो देखिए हम बनाते हैं तो हमारे बनाने का, वीडियोस बनाने का मतलब ये होता है कि हम हम एक इंसान को फॉलो कर रहे हैं, हम उसको देख रहे हैं, उसकी खट्टी मीठी यादें, उसकी खट्टी मीठी मेमोरी हम लोगों के साथ हम जुड़ी हुई है, तो हम उसी के बिहाफ पर आप लोगों के साथ बात करते हैं, वही बातें रखते हैं। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वैसे तो कुछ नहीं था, थोड़ी बहुत मस्ती थी जो कि इन्होंने की और वही आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया और उसके जो मेरे डाउट थे वो मैंने आपके साथ क्लियर किए हैं। तो बहुत सारे लोग ये चीज़ें बोल रहे हैं कि सावित्री के हस्बैंड की, तो बहुत सारे लोग यहाँ पर यही चीज़ें बोल रहे हैं कि सावित्री के हस्बैंड ने शादी कर ली है और शादी करने के उनको छोड़ दिया है और अब इनसे जब शादी हुई है तो दूसरी शादी हुई है। ये हम, मैं इस चीज़ के लिए कुछ कह नहीं सकती हूँ क्योंकि ये बात अभी कहीं से भी क्लियर नहीं हुई है। जिसने भी ये चीज़ें बोली हैं, जो भी वीडियोस बना रहे हैं इस चीज़ के ऊपर, वो खुद संदिग्ध हैं, उनको भी पूरी तरह से ये बात नहीं पता है, वो खुद संदेह में है कि बात क्लियर है या नहीं। क्योंकि देखो, एक बंदा है जो कि जो किसी की हम वीडियोस देख रहे हैं, बहुत मतलब उस तरीके से वीडियोस बनाता है, ज़्यादातर सावित्री के ऊपर इस तरीके की वीडियोस रहती है कि पुलिस आ गई, ये हो गया, वो हो गया, मतलब काफ़ी कुछ मतलब उनका चलता रहता है। तो उन्हीं की वीडियोज़ मैंने देखी जिसमें मुझे पता चला कि उनके हस्बैंड की दूसरी बीवी आ, मतलब सावित्री उनकी दूसरी बीवी है और इस तरीके से करके उन्होंने काफ़ी कुछ बोला गया है। तो मैं, मेरे हिसाब से तो यही चीज़ें हैं कि भाई जो होगा धीरे धीरे सब कुछ समझ में आ जाएगा, पर जो जैसा हैप्पी मोमेंट चल रहा है उनको चलने देते हैं क्योंकि उनकी अपनी खुद की पर्सनल लाइफ है, हमें उसमें डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। बट हम एक रिएक्शन के माध्यम से हमें जो चीज़ें अच्छी लगती हैं हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, जो चीज़ें सही नहीं लगती है वो हम अपनी आप वीडियोस के माध्यम से हम उन्हें बताते हैं कि ये चीज़ें हमें ठीक नहीं लगी है या जो भी कुछ है, हम उनके साथ सारी बातें अपनी साझा करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद कीजिएगा। Bye bye, love you, thanks for watching. आशा करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उसको चेक करना मत भूलिएगा।